Shrikhand के लिए सबसे पहले हमें चाहिए hung curd, जिसके लिए हमने यहाँ पे डेढ़ कप दही ली है और इसको चीज़ क्लॉथ में डाल दिया है। इसका सारा एक्स्ट्रा पानी स्क्वीज़ आउट कर देना है और फिर इसको पूरी रात के लिए फ्रिज में रख देना है ऐसे ही, सो दैट इसका सारा एक्स्ट्रा पानी जो भी है वो सारा का सारा निकल जाए, क्योंकि अगर पानी रहेगा तो shrikhand अच्छा नहीं बनेगा। तो इसके लिए आपको पूरा पानी इसका निकाल देना है, इसलिए एक रात तो फ्रिज में रखना है। ये नेक्स्ट मॉर्निंग आप देख सकते हैं दही इतनी अच्छे से उसका पानी निकल चुका है, ये प्रॉपर फर्म हो चुका है और ये सारे बाकी के इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमें shrikhand बनाने के लिए चाहिए होंगे। अब हम सबसे पहले दही को ले लेंगे एक बोल में। ये दही एकदम परफेक्ट है, क्रीमी है, सॉफ्ट है और एकदम परफेक्ट है। अब इसमें हम सबसे पहले डालेंगे शक्कर, जो एकदम अपने टेस्ट के हिसाब से डालनी है। हमने powdered sugar ली है तो इसको सीव करके ही यूज़ करना है ताकि इसका थोड़ा सा भी दाना बचा हो तो आपके shrikhand में नहीं गिरे वो। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा क्रश्ड पिस्ताचियो, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, so I absolutely love it. अब हम इसमें ऐड करेंगे क्रश्ड इलायची। ये बहुत ही थोड़ी सी लेनी है क्योंकि इसका फ्लेवर जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे केसर, जिसको हमेशा आपको दूध में थोड़ा सा डाल के रखना होता है, जिससे उसका कलर जो है वो आ जाता है, उसका फ्लेवर फ्रेगरेंस सब बैठ जाता है दूध में। ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करके इसको अच्छे से हम विस्क के साथ मिला लेंगे और आप देख सकते हैं ये इतना क्रीमी और इतना परफेक्टली मिक्स कर दिया है अभी हमने। अब बिकॉज हम मैंगो shrikhand बना रहे हैं तो हमने मैंगो के पीसेस इसमें ऐड कर दिए instead of the puree, so we'll just mix this together. अगर आपको मैंगो नहीं पसंद है और अभी सीज़न भी जा चुका है तो आप किसी भी फ्रूट के साथ बना सकते हैं, या आप इसको सिर्फ प्लेन पिस्ता केसर का shrikhand भी रख सकते हैं, वो भी उतना ही टेस्टी होता है। Shrikhand puri और aloo sabzi का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। यहाँ पे मैंने puri की जगह पराठे लिए है, बट ये बहुत ही यमी मील है। अगर आपको ये recipe पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें एंड इस recipe को ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। And please do not forget to subscribe to my channel for more recipes.